गिंती की पुस्तक अध्याय तेज तब बिलाम ने बालाक से कहा यहाँ पर मेरे लिए साथ वेदिया बनवा और इसी स्थान पर साथ बच्छडे और साथ मेंधे तयार कर तब बालाक ने बिलाम के कहने के अनुसार किया और बालाक और बिलाम ने मिलकर प्रत्यक वेदि पर एक बच्छडा और एक मेंधा चड़ाया फिर बिलाम ने बालाक से कहा तू अपने होंबली के पास खड़ा रहा और मैं जाता हूँ संभव है कि यहवा मुझसे भेट करने को आए और जो कुछ वह मुझपर प्रकाश करेगा वही मैं तुझको बताऊंगा तब वह एक मुंडे पहाड़ पर गया और परमिश्वर बिलाम से मिला और बिलाम ने उससे कहा मैंने साथ वेदिया तैयार की है और पत्तेक वेदि पर एक बच्छडा और एक मेंधा चड़ाया है यहवा ने बिलाम के मुह में एक बात डाली और कहा बालाक के पास लवट चा और यो कहना और वह उसके पास लवट कर आ गया और क्या देखता है कि वह सारे मुवाबी हाकिमों समेत अपने होमबली के पास खड़ा है तब बिलाम ने अपनी गुढबात आरम वकी और कहने लगा बालाक ने मुझे आराम से अर्थात मुवाब के राजा ने मुझे पूरब के पहाडों से बुलवा भेजा आ मेरे लिए याकूब को शाब दे आ इसरायल को धमकी दे परंतु जिन्हें परमश्वर ने नहीं शाब दिया उन्हें मैं क्यों शाब दू और जिन्हें यहवा ने धमकी नहीं दी उन्हें मैं कैसे धमकी दू चक्टानों की चोटी पर से वे मुझे दिखाई पड़ते है पहाडियों पर से मैं उनको देखता हूँ, वह ऐसी जाती है जो अकेली बसी रहेगी और अन्ने जातियों से अलग गीनी जाएगी, याकुप के धुली के किनके को कौन गीन सकता है, वह इस्राइल की चवथाई की गिनती कौन ले सकता है, सवभाग्य यदि मेरी मृत्यों धर किसी और मेरा अंत भी उन्ही के समान हो, तब बालाक ने बिलाम से कहा, तुने मुझसे क्या किया है, मैंने तुझे अपने शत्रों को शाप देने को बुलवाया था, परंतु तुने उन्हें आशिश ही आशिश दिये, उसने कहा, जो बात यहवा ने मुझे सिखलाई, क्या मुझे उसी को सावधानी से बोलना न चाहिए, बालाक ने उससे कहा, मेरे संग दुसरे स्थान पर चल, जहां से वे तुझे दिखाई देंगे, तु उन सभों को तो नहीं केवल बाहरवालों को देख सकेगा, वहां से उन्हें मेरे लिए शाप दे, तब वह उसको सोपिम मैदान में पिसका के सीरे पर ले गया, और वहां सातवेदिया बनवा कर पत्तेक पर एक बच्छडा और एक मेंधा चड़ाया, तब विलाम ने बालाक से कहा, अपने हुम्बली के पास यही खड़ा रहे, और मैं उधर जाकर यहवा से भेट करूंगा, और यहवा ने बिला में एक बात डाली, और कहा कि बालाक के पास लवट जा और यह कहना, और वहां उसके पास गया, और क्या देखता है, कि वहां मुअबी हाकिमों समेथ अपने हुम्बली के पास घ़डा है, और बालाक ने पूचा कि यहोवा ने क्या कहा है, तब विलाम ने अपनी गुडब और कहने लगा, हे बालाक मन लगा कर सुन, हे सिपोर के पुत्र मेरी बात पर कान लगा, परमेश्वर मनुष्य नहीं कि जूट बोले, और न वह आदमी हैं कि अपनी इच्छा बदले, क्या जो कुछ उसने कहा उसे न करे, क्या वह वचन दे कर उसे पूरा न करे, देख, आशिरवाद ही दिनी की आग्या मैंने पाई है, वह आशिच दे चुका है, और मैं उसे नहीं पलट सकता, उसने याकुब में अनर्थ नहीं पाया, और न इस्रायल में अन्याय देखा है, उसका परमेश्वर यहोवा उसके संग है, और उन में राजा किसी ललकार होती है, उनको मिश्र में से परमेश्वर ही निकाल ले आया है, वह तो बनेल सांड के समान बल रखता है, निश्चे कोई मंत्र याकुब पर नहीं चल सकता, और इस्रायल पर भावी करना कोई अर्थ नहीं रखता, परंतु याकुब और इस्रायल के विशे अब यह कहा जाएग कि परमेश्वर ने क्या ही विचित्र काम किया है, सुन, वह दल सिहनी की नाई उठेगा और सिहन की नाई खड़ा होगा, वह जब तक अहेर को खान ले और मारे होंके लोह को न पी ले, तब तक न लेटेगा, तब बालाक ने बिलाम से कहा, उनको न तो शाब देना और न आ कि जो कुछ यहोवा मुझसे कहेगा, वही मुझे करना पड़ेगा, बालाक ने बिलाम से कहा, चल, मैं तुझको एक और स्थान ले चलता हूँ, संभव है कि परमेश्वर की इच्छा हो, कि तु वहाँ से मेरे लिए शाब दे, तब बालाक बिलाम को पोर के सिरे पर, जहां से यशी मोन देश दिखाई देता है, ले गया, और बिलाम ने बालाक से कहा, यहां पर मेरे लिए साथ वेदिया बनवा, और यहां साथ पच्छडे और साथ मेंधे तैयार कर, बिलाक के कहने के अनुसार, बालाक ने प्रत्येक वेदि पर एक बच्छडा और एक मेंधा